सब्सक्राइब कर दोस्तों स्वाज़त है आप शबीक हमारे चैनल में और आज बहुत अच्छे होंगे और आज हम आपके साथ से बहुत ही मज़िदार टॉपिक कॉंक्रीट के बारे में डिस्कूस करने वाले हैं कॉंक्रीट के बारे में कौन नहीं जानता और फैक्टर अफ सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल आइकोन को दबाना ना भूलें ताकि मिले नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको और चलते हैं कॉंक्रीट और फैक्टर अफेक्टिंग स्टेंग बर्गिबिल्टी ऑफ कॉंक्रीट बही ऐसा पार्ट है कि बाइक कॉंक्रीट में पैसा है और इसको बचाना हर कोई जानता है और चाता है इसलिए तो टेकनीकल स्टाफ रखते हैं साइब कि बाइ नोग्रीट की बर्गिबिल्टी स्टेंथ सारी जीजें य। scripts अनूमिकली पार्ट है तो इसको maintain करो as a civil engineer आपके पास जम्मेदारी होती है कि concrete से पैसा कैसे बचाए किस तरह के plants, क्या material, किस तरह के material यूज़ करना है जिससे कम cement में, कम पैसे में आपको अच्छी strength बसे इनी सब चीजों के बारे में क्या ध्यान रखने वाली बाते हैं उनको हम आज़ डिसकस कर रहे हैं आखरी तक बने रही है, मिलेगे आपको golden formulas के साथ में, बहुत अच्छी चीज़े बताने हैं concrete के बारे में आप सभी जानते हैं factor affecting के बारे में आप हम बताने वाले हैं और concrete के कुछ golden formula जिससे आप अपनी burkability को बचा सकते हैं, उसको हम डिसकस करेंगे, बने रही है हमारे शाथ क्योंकि परिशानी कहां आती है कि strength burkability strength के लिए लोग बा कहते हैं cement बढ़ा दो strength बढ़ जाएगी, strength कमा रही है पानी बढ़ा दो burkability बढ़ जाएगी लेकिन ये नहीं जानते हैं कि cement से strength बढ़ती है, burkability कम हो जाती है और पानी से burkability तो बढ़ती है, strength कम हो जाती है और इन दौनों को balance करने के लिए जिस engineering की use होता है उस पर बड़ी-बड़ी किताब हैं लिख चुकी हैं यही तो concrete technology, concrete engineering है concrete technology जैसी बड़ी-बड़ी किताबें लिखी हुई हैं लोगों ने तो कुछ लिखा होगा civil engineer है, कितनी सारी किताबें पढ़ने की आदत नहीं होती है mostly छोटे समय में maximum information मिल जाए इसलिए हमने channel बना हुआ है बने रही है मारे शाद और हम बादा करते हैं आपको मिलेगी वो सारी ची ऐसे कौन से factor है जो concrete की strength को effect करते हैं तो उनके बारे में जानेंगे water cement ratio भई सभी कहते आये हैं कि strength बढ़ाना है cement बढ़ा दो लेकिन एक ratio है water cement ratio जो cement की respect में पानी को कितना मिलाना है maintain करता है ताकि आपकी strength बड़े ही क्योंकि और cement aggregate ratio भी है और grade of aggregates भी है safe and size of aggregates भी है compaction है curing है cement content butter content है अब आप बोलेंगे कि सर हम तो बात कर रहे हैं concrete की strength बढ़ाने की और आपने butter cement ratio तो समझ में आता है लेकिन आपने maximum जो topics हैं आप वो aggregate पर focus करके रखे हुग है तो भाई आप नहीं जानते क्या कि cement is a binding property cement have a binding property all the strength have to be taken by the aggregates aggregates ही सारी strength देते हैं cement strength नहीं देता है वो सिर्फ पकड़ के रखने का काम करता है तो ऐसा इंजिनियर आपके concept के लिए होना चाहिए compaction curing और cement काउसा यूज़ कर रहा है border content कैसा है यह तो matter करेगा ही aggregates पर mainly focus होता है इसलिए तो flackiness, elongation test बगेरा होगे या impact value, aggregate impact value test होगे इन सब का use करते हैं mostly और इन सब की description में link है आप जाके जरूर देखें किस तरह से test करते हैं कौन सा ice code इस्तमाल करते हैं क्या जरूरी होता है कैसे procedure follow होता है ice code को कैसे समझते हैं बागी सारी चीज़े आमने discuss की है आप description में जाके link से जरूर देखें अम आप से बादा करते हैं आप तुम से satisfied होगे border cement ratio की बात कर लेते हैं आप से पहले तो एक ice code है mostly हमने सुरुवाद में बताया इसा कि आपने thumbnail में देखा क्या देखा thumbnail में आपने thumbnail में देखा कि इस पर ice code 10-222-2009 or ice-456-2000 पर बात करने बात करेंगे तो हम बहुत हो बात करेंगे ice code कहता है कि 10-222 जो concrete mix proportion की guidelines follow करता है बाता करते हैं कि हम आएंगे आपके आप हमें अपने comment box में जरूर बताओ कि आप क्या चाहते हो और क्या नहीं सब्सक्राइब तो आपने करी लिया है तो notification तो आपको तुरत मिली जाएगा यह कहता है कि maximum strength जो है वह 0.4 barter cement ratio में आती है और इससे उपर आएगी तो वह acceptable नहीं है तो भाई यह चीजें ध्यान रखनी है additionally 4-5-6-2000 में बहुत सारी environmental conditions है इसके respect में कौन सा grade आपको इस्तमाल करना है आपको पता लग जाएगा कि आप कौन सा grade आपको prefer करना चाहिए कौन सा नहीं करना चाहिए आप नहीं save करके रख लो क्योंकि यह चीज़ ध्यान में लखना क्योंकि जब भी आप icecoats की कोई table prefer करते हैं तो उसके नीचे जो clues mention होते हैं उस clues को जरूर जाके देखें क्योंकि बहुत सारी ऐसी area information होती है जो इस table में नहीं लिकी होती है जैसे इस case में हुआ है क्योंकि एक clues है 8.2.4.1 अधि आप जाके देखें तो आपको पता लगेगा कि यह वाली table जो number 5 है वो शिर्फ minimum cement content maximum water cement ratio जो apply होता है 20 mm nominal maximum size पर होता है लेकिन other maximum size nominal maximum aggregate size यादा कोई दूसरी है तो आपको table number 6 refer करना पड़ेगा और यदी कोई होता तो table number 5 से कभी table number 6 पर जाता ही नहीं शली हम बता देते हैं कि table number 6 कहती है कि यदी आपको nominal maximum aggregate size 10 mm है तो 40 kg per cubic meter आपको cement बढ़ाना है और 40 है तो 30 kg per cubic meter cement कम करना है यह adjustment है इसको भी refer करना है और आप बापस से table number 5 पर आप जाएंगे एक crew से 6.1.2 9.1.2 और इन सब चीजों में exposure conditions को manually notified किया है कि आप 4,5,6 prefer करेंगे तो आपको mild, moderate, saver, buried saver or extreme के बारे में बताया जाएगा तो हम आपको चले चलते हैं table number 3 पर जहांप exposure conditions के बारे में बताया हुआ है तो इसमें इन लोगों ने कहा है कि mild condition कौनसी है जहां पर आपका concrete protected है कहीं जादा environmental condition में नहीं आता है weather, again it's weather production है तो वो mild, सबसे safe environmental condition that is mild, फिर तोड़ा सा harder आप moderate में क्या क्या आ जाता है, concrete condensed rain में आपको expose कर रही होती है, continuously पानी में continuously immersed है, या आप नौन एग्रिगेट श्वायल और ground water में आपको इसमें content है और concrete surface है, जो settled है, salt air के coastal area के contact में आती है concrete, और concrete exposed to condensation and rain ज्यादा environmental pressure है तो बहाँ हो moderate saver condition क्या कहेंगे concrete surface exposed to shiver rain, alternative batting and drying जहां पर बहुत ज्यादा गर्मी पढ़ती है, बहुत ज्यादा सर्दी पढ़ती है, alternative batting or drying की condition है, वहाँ saver होगा ऐसा तो नहीं कि occasionally freezing भी जहां होती हो, जहां ठंडे तो आपर minus temperature पहुँचा है freezing वाला, तो वह saver condition में आता है और concrete यदी continuously immersed in sea water है तो भी वह saver condition में ही आएगा इसको हमें ध्यादा bearish shiver condition की बात करते हैं concrete surface exposed to sea area sea water, sea water spray में यदी यह exposed कर रहा है corrosively fumes है, several freezing condition भी आ जाती है, तो वह bearish shiver है concrete in contact with the buried under the aggregate in subsoil ground butter, तो वह bearish shiver है और extreme condition की बारे में बात करें तो वह tidal जोन में आदी आपका concrete member है तो वह extremely saver extreme condition में आजाता है और इसमें chemical attacks जाता होता है तो भाई इन चीज़ों को जान लो एक clue जोन है, 6.1.2 कहता है the minimum grade of aggregate for plan and land force concrete table number 5 से ही आप prefer करें और 9.1.2 कहता है कि जब भी कोई आप concrete की grade specified कर रहे हो कि आपको use करना चाहिए तो आपको minimum information required होगी यदि यह आपका reward है तो आप अपनी सही situation पर पहुंच जाएंगे जैसे कौन सा type of mix आपको use करना है grade की designation क्या है type का cement of type क्या है maximum nominal size of aggregate कौन सा use करना है maximum barter cement ratio कितना use करेंगे workability कैसी होने चाहिए max proportion कौन सा है exposure condition table number 4 of 5 के हमशार क्या है method of placing क्या है degree of supervision क्या है maximum temperature at the time of placing क्या है यह सब चीज़ें आप दी है तो table number 5 के हिज़ाब से minimum barter cement ratio minimum free barter cement ratio इतना आप रख सकते हैं minimum barter cement content भी आप इसके हमशार रख सकते हैं इसमें कोई शमस्या नहीं है और minimum grade of planet cement under mild exposure condition is not specified तो minimum cement content mild में minimum grade नहीं बताया है लेकिन minimum cement बताया है इतना cement तो आपको लगाना है तो वो M10 या M10 के condition में है तो वो आप जरूर देखिएगा और आंगे चलते हैं अब हमें बात करना है cement aggregate ratio के बारे तो भही देखिए cement aggregate ratio के बारे में हम क्यों ना discuss करें क्योंकि सारा दावुनदार तो aggregates के उपर ही होता है cement जहां पकड़के रखता है aggregate महीं strength है cement किसी चीज़ को जितनी जाना अच्छे से पकड़े रहेगा aggregate उतनी ही strength देने में सक्षम बना रहेग यदि cement ने छोड़ दिया aggregate भिकर जाएगा aggregate दम है क्योंकि cement उसके साथ है aggregator the main reason to import strength to concrete hence increasing of cement to aggregate ratio will result the increasing in strength तो वही amount of bottle should be used to hydration और aggregate इदी अच्छा है तो उसका bottle absorption ratio कम होगा और यदि बाटल कम absorb कर रहा है तो वह हमारा hydration में काम आजाएगा तो अल्टिमेटली strength में काम आएगा यह वाली बात होगई grade of aggregate कहते है grade of aggregate कैसा बैल graded aggregate होगा तो वह अच्छी strength देगा यह सब भी जानते हो और कम वाइट्स रहेंगे यदि gradation अच्छी होगी तो और जो अच्छी graded aggregates होते हैं जो नदी के किनारे पे मिलते हैं और वह costly भी होते हैं difficulty to break होते हैं तो as per convenience हम दूसरे भी crashers से हम ले लेते हैं बट हमें देखना यह होता है अच्छा एक चीज और है कि नदी के किनारे बैल graded क्यों होते हैं क्योंकि नदी में वह travel करते हूँ आते हैं तो उसकी जो पानी की friction की वजए से और bell graded round it अब shape and size of aggregates की भी बात कर लेते हैं bell graded aggregates shape and size की बात करते हैं तो हमें flackiness and elongation test हमें लगाना होता है इसकी description में link है वहां से आप जाके इसको देखें कि कैसे करते हैं flackiness पहले करते हैं करते हैं तो कैसे करते हैं इसके लिए हम बता दें कि elongation 1.8 time अधी जादा लंबा है तो वह elongated कहलाएगा 1.6 time पतला है तो वह flaggy कहलाएगा और यह के लिए ias quotes भी है discussion में जाके आप जरूर देखें आपको मिलेगी bell graded aggregates give the best strength as well as graded aggregate consist of both coarse and fine aggregates fill the voids and facility good bonding of cement भाई यह देखो voids को भरने के काम तो आते हैं और cement के साथ में भी अच्छी warning देते हैं more rivers aggregate found near the river are the best for construction जदी नदी के पास का river shand मिल जाए तो बहुत जल्दी अच्छी है और possess immense strength but they are costly and difficult to break as per convenience तो जो भी आपको मिल जाए आप यूज़ कर शकते हैं compaction की बात करते हैं तो भाई compaction तो ही concrete का compaction vibration के थरो होता है और क्यों जरूरी होता है क्योंकि हमने concrete में air है और पानी है और air और पानी हमारा concrete का दुश्मन है जो strength को नहीं लाने देगा तो इसको निकालने के लिए हम vibration देते हैं और vibration से air के voids और पानी के voids को निकाल लिया जाता है यदि इनको नहीं निकाले जाता है तो compaction air voids 10% होते हैं लेकिन वो strength पर 30-55% का share रखते हैं कि यदि आपने air voids निकाल लिए तो आपकी strength 33-55% तक कम हो जाएगी compaction can be done by vibration as the best way of compaction और vibration के थो ही हम इसका compaction करते हैं curing की बात हम कर लेते हैं कि 7 दिन minimum होना चाहिए curing और आम आपको एक और बात बदा रहे हैं कि हमने 100 days 100 important points को भी discuss किया है वह भी आप description से जाके देखे और आपको मिलेगी बहुत अच्छी information curing के बारे में बहुत सारी पहुंचाती है और next 14 days में 98-100% तक हम पहुंचाते हैं लेकिन हमें साथ दिन से 14 दिन तो कम से कम करना ही है क्यों 85% इस्ट्रेंज ले लेगा तो बाकी तो वो अपने असाब से ले ही लेगा curing can be done in many days like membrane अलग-अलग प्रिकार से curing की जाती है जैसे spray हो गया steam से हो गया और भी बहुत सारे तरीके है आप जिससे करना है but curing is most important तो उससे करना ही है water content, cement content तो भाई देखो well graded aggregates भी matter करते हैं पानी आप कौन से pH का लगा रहा है कितना pH होना चाहिए construction में हम यूज करते हैं pH 6 to 8 होना चाहिए इससे ज़्यादा नहीं cement content है जो तीन महीने से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए क्योंकि यूज स्टेंथ सीधा कम हो जाता है उसके cement के test करवाने के बाद ही यूज करना चाहिए और किस तरह से environment के condition में direct contact में तो नहीं है उस तरह से भी use होना चाहिए cement content और बादर content के लिए यह सब चीज़े effect करें अच्छा एक चीज और है बात strength की कर रहे हैं तो हम इसको कैसे बूल सकते हैं कि आप देखोगे कि concrete में mostly क्या होता cement sand and aggregate and add mixtures लेकिन हमने अभी एक बात कहिए surface area को हम discuss कर रहे थे कि जितना surface area होगा वो हम burkability में और अच्छे से discuss करने वाले हैं तो surface area आप जितना बढ़ाओगे cement उतना ही कम लगेगा और जितना cement लगेगा उतना economical हो जाएगा तो sand की जगए coarse sand भी river sand भी लगाओ coarse sand भी आप use करोगे तो आपका economically कम cement लगेगा आप cement कम कर सकते हो strength पर कोई effect नहीं पड़ेगा यह हम कह रहे हैं कि आप इसको जरूर use कीजिए और burkability में बहुत सारे चीजें और अच्छे से discuss करने वाले हैं तो यह और कौन से ऐसे factor है जो burkability को depend करते हैं तो हम भी देख लेते हैं factor है border content, border cement ratio, mixed proportion aggregate cement ratio, size of aggregate safe of aggregate, surface texture of grading यह सब चीजें burkability को effect करते हैं लेकिन आप कहोगे सर आपने इनीक सब चीजों को तो strength के लिए कहा था यही सब आपके burkability के लिए हो गए ऐसा क्यों बहुता सब खेल बही है बस समझने की बात है कि burkability कैसे effect करते है यह बाली देखें इसके बात फिर और discuss करेंगे आप comment box में अपना जो भी आप सूच रहे है वो हमें देखें हम जरूर आपके साथ होंगे देखो higher the cement content, higher the burkability और Abraham's law भी कहता है कि strength of burkability of concrete depends on the border cement ratio border cement ratio पर ही strength depend करती है लेकिन burkability भी depend करती है तो water cement, butter बढ़ा हो गए तो burkability तो बढ़ेगी लेकिन strength कम हो जाएगी तो उसके proper cement ratio में maintain करके रखना होता है और वो voids of volume solid volume की ratio में भी stronger होते हैं और तो butter cement ratio तो हमने manly जो strength में discuss किया था burkability के लिए है ही mixed proportion कौन सा और grade of cement ratio aggregate cement ratio भी use होना चाहिए देखो क्या रहता है कि concrete increase as a aggregate cement ratio increase भाई लेकिविल्टी बढ़ेगी cement और aggregates का ratio बढ़ेगा तो और less amount of cement is required for moisturizing hence भाई और कम cement लगेगा moment of aggregates restriction कम होगा hence the moment of जैसी आप कम cement लगाऊगे तो moment of aggregates का restricted होगा वो burkability कम कर देगा in case में किसी case में आप rich concrete आप बना रहे हो और उसमें lower aggregates है तो महाँ पे more paste होगा ज्यादा paste होगा mix cohesive and give the better burkability तो aggregates कम लगाऊगे तो burkability बढ़ेगी यह समझ में आपको आ रहा हो तो इस चीज को ध्यान में रखना है और भी बहुत सारी चीजह हैं जैसे size of aggregates की बात कर लेते हैं तो size of aggregate आप कितना बड़ा aggregate लगाऊगे जितना less will be the surface area hence the less amount of water will be required जितना surface area कम होगा उतना कम पानी हमें लगाना पड़ेगा mosturization के लिए कम पानी की required होगी और burkability बढ़ेगी this will be the result of uses of less space which is economically and it will be done with higher workability तो जितना surface area कम होगा उतना ही कम पानी की जरूरत होगी और जितना surface area जादा होगा उतना ही कम cement की जरूरत होगी यह golden formula है जिसका हमने आपके साथ commitment किया था यह आप द्यावरना इस समझ में नहीं है comment box में लिखो हम जरूर आपके साथ होगे और shape of aggregates की बात कर लेते हैं कि वही देखो angular और flakky aggregates लगाओगे तो बर्गिबिल्टी तो restrict होगी ही न as per rounded or cubical aggregate यदि आपका rounded aggregate है तो concrete smoothly move करेगा बर्गिबिल होगा और flakky होगा तो movement उसका रुख जाएगा यही चीज है कि rounded aggregate have lesser surface area और rounded aggregates में have a कम surface area है तो less boids रहेंगे और less boids रहेंगे और result in lesser friction और जो boids कम हैं तो friction भी कम होगा और higher the breakability तो यह सब एक दूसरे से link है इसको technical terms है इसे interlock और श्रमजने की जरूवत है because of this reason river sand and gravel are used for higher breakability than crasher river की sand और river की gravel को हम mostly prefer करते हैं crasher के comparison में but mostly river से sand और यह बाकी सब चीज़े निकालना restricted है तो हम crasher को use कर रहे हैं but हम कोसिस करना चाहिए कि वो rounded or cubical aggregates हो as per technical pun you have to be see this surface texture अच्छा होगा तो भी friction कम होगा और कम friction होगा तो आपकी burgability बढ़ेगे तो surface texture भी सब यह भाही texture और surface texture इन matter करता है gradation की बात करते हैं तो bell graded aggregate होगा तो higher will be the burgability और less number of boids रहेंगे तो strength भी अच्छी रहेगी तो strength में भी gradation का effect है और burgability में भी strength का है this factor influence most in the burgability of the concrete as well well graded aggregate are preferred for the better burgability or better strength दोनों के केसे finally हम conclude कर रहे हैं अपनी बात को कि हमने बहुत सारे ऐसे points discuss किये जो strength को भी effect कर रहे थे और burgability को भी effect कर रहे थे तो हमें दोनों को balance करके रखना है यही perfect perfect mix देगा और हम जिन discuss और भी बहुत सारे factor हैं like temperature and better conditions जो हमने discuss नहीं किये लेकिन उनका इतना जादा major contribution नहीं है factor affecting में तो हम उसको discuss नहीं करना है but above the points जो हमने discuss किये हैं यदि इनको आप control कर लेते हैं तो आपकी strength कम होगी strength सही होगी और burgability भी अच्छी होगी और I hope कि आपने session को enjoy किया होगा और thank you for watching